Hello guys, welcome back on your YouTube channel unique medicine. Guys, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे histafree suspension के बारे में, जो कि बच्चों को दिया जाने वाला एक सस्पेंशन है, यानी एक सिरप की फॉर्म में मेडिसिन है। तो इस मेडिसिन की हम सारी जानकारी इस वीडियो में लेंगे, जानेंगे इस मेडिसिन के क्या यूज़ हैं, किस तरह की मेडिसिन है, बच्चों को कब दी जाती है और कितनी मात्रा में दी जाती है। इसके साथ ही बच्चों को इस मेडिसिन के क्या-क्या यूजेस बेनिफिट्स मिल जाते हैं और इसके साथ बहुत सारी जानकारी। तो दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे मैं निवेदन करना चाहूँगा कि कभी भी खुद से कोई भी दवाई आप ना लें, ना ही अपने बच्चों को दें, ये नुकसानदायक हो सकती है। अगर आपको ज़रूरत होती है तब आप अपने डॉक्टर से मिलें और उनकी सलाह के अनुसार ही आगे की जो मेडिसिन है उसको लें। इसके साथ ही दोस्तों, अगर आप पहली बार चैनल पर आए हैं, हमारे नए मेहमान हैं, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए और वीडियो पसंद आता है तब लास्ट में इसको लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, यहाँ जो आप histafree suspension देख रहे हैं, ये बच्चों को दी जाने वाली एक मेडिसिन होती है, जिसका यूज़ बच्चों को विभिन्न प्रकार की जब डिसीज़ हो जाती हैं, बच्चों को अलग-अलग तरह की डिसीज़ होती हैं, तो उस समय इस मेडिसिन को बच्चों को दिया जाता है। दोस्तों, पहले हम इस मेडिसिन के यूजेस और बेनिफिट्स की बात करेंगे, इसके बाद में हम इसकी बाकी की जो भी डिटेल है उसको स्टेप बाय स्टेप समझेंगे। तो अगर हम इसके यूज़ और बेनिफिट्स की बात कर लें दोस्तों, ये एक second generation anti histamine property वाली मेडिसिन है, जो कि एच टू रिसेप्टर को ब्लॉक करने का काम करती है। तो दोस्तों, ये हुई इसके बारे में फार्माकोलॉजिकल इसकी एक्टिविटी। तो थोड़ा सा अब हम अपनी सिंपल लैंग्वेज में जानने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, ये एक एंटी हिस्टामिन प्रॉपर्टी वाली मेडिसिन है, यानी इसका जो मेडिसिन का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है वो as a anti histamine work करती है और हिस्टामिन की वजह से होने वाली जो भी समस्या है, जैसे कि बच्चों में नाक बहना, नाक लाल होना, उनके नॉस्ट्रिल्स लाल हो जाना, नाक की Allergy होना, सर्दी जुकाम लगे रहना और एलर्जिक जो भी उनको राइनाइटिस हो जाते हैं, जिसमें आँखों से पानी बहता है बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा छींकें आती हैं और लगातार छींकें आती हैं, आँखें लाल हो जाती हैं, या इसके साथ ही बच्चों के जो एलर्जिक सिम्टम्स हो जाते हैं कुछ एक, जिसमें नोज़ स्टफ़ी हो जाती है, बच्चों की रनी नोज़ हो जाती है, नेज़ल इचिंग वगैरह हो जाती है, यानी नाक पे देखा होगा आपने बच्चों को जब कभी जुकाम लग जाता है तो उनको नाक के ऊपर लाल लाल हो जाता है, रैशेज़ हो जाती हैं, रेडनेस हो जाती है और इसके साथ ही वाटरी आइज़ की प्रॉब्लम हो जाती है और बच्चों को रेड आइज़ की प्रॉब्लम हो जाती है, यानी उनकी आंखों से पानी बहता है, आंखें लाल रहती हैं और बच्चों को बहुत ज़्यादा नज़ला जुकाम लग जाता है। तो सिंपल लैंग्वेज में मैंने आपको बताने की कोशिश की कि ये सारी जब समस्याएं बच्चों को होती हैं तब उस समय ये मेडिसिन के अपने बहुत अच्छे बेनिफिट्स जो है बच्चों को मिल जाते हैं।
तो गाइज़ इसके साथ ही ये एक एंटी हिस्टामिन प्रॉपर्टी वाली मेडिसिन है, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया। इसमें डाला गया है फेक्सोफिनाडिन हाइड्रोक्लोराइड सस्पेंशन, जो कि second generation anti histamine property है वाली मेडिसिन है। तो इसका जो काम होता है वो बॉडी में, यानी बच्चों की या बड़ों की किसी के भी बॉडी में जो हिस्टामिन नाम का केमिकल मैसेंजर रिलीज़ होता है उसको ये मेडिसिन ब्लॉक करने का काम करती है। दोस्तों होता ये है कि जब हिस्टामिन केमिकल मैसेंजर बॉडी में रिलीज़ होने लगता है तो बॉडी में एलर्जिक सिम्टम्स जो है सामने आने लगते हैं, तो जिसकी वजह से अलग अलग पेशेंट में अलग अलग चीज़ें होती हैं। बट जनरली जो कॉमन प्रॉब्लम्स होती है वो ये सभी समस्याएं होती हैं, जैसा कि मैंने अभी आपको बताई हैं। तो ये सारी समस्याओं को ट्रीट करने के लिए ये histafree जो मेडिसिन है काफ़ी इफ़ेक्टिव मेडिसिन है दोस्तों। इसके साथ ही इसका जो यूज़ है वो जब बच्चों को बहुत ज़्यादा स्नीजिंग होती है, उनको बहुत ज़्यादा छींकें आती हैं, तब उस समय भी इस मेडिसिन का डॉक्टर यूज़ कराते हैं। इसके साथ ही स्किन से रिलेटेड जो रैशेज़ वगैरह हो जाते हैं, यानी बच्चों की त्वचा पर लाल लाल जो रैशेज़ हो जाते हैं और बच्चों को खुजली जैसी हो जाती है, इचिंग लगी रहती है स्किन पर, तो उससे रिलेटेड भी ये मेडिसिन अपना बहुत अच्छे बेनिफिट्स बच्चों को देती है, उनको ट्रीट करने का काम करती है। दोस्तों इसके साथ ही कभी क्या होता है कि कभी-कभी हमारे बच्चे बाहर खेलते हैं खुले में, तो उनको इंसेक्ट वगैरह यानी जो वातावरण में छोटे-मोटे कीट पतंगे जो घूमते हैं तो वो बच्चों को काट लेते हैं। तो इससे क्या होता है, अचानक से बच्चों के शरीर पर छोटे-छोटे दाने बन जाते हैं, फफोले जैसे बन जाते हैं या छोटे-छोटे मोटी-मोटी फुंसी टाइप बन जाती है। तो इस तरह की जो प्रॉब्लम होती है वो इंसेक्ट बाइट की वजह से होती है। तो इसको ट्रीट करने के लिए भी डॉक्टर की पहली पसंद हो जाती है histafree suspension. दोस्तों इसके साथ ही कुछ बच्चों को क्या होता है कि कभी वो नॉन वेज वगैरह खा लेते हैं या कुछ फूड से Allergy हो जाती है, तो उस समय भी ये मेडिसिन के अपने बहुत अच्छे जो है बेनिफिट्स बच्चों को मिल जाते हैं। और इसके साथ ही अगर कोई बच्चा आर्किट्रेरिया यानी स्किन रेडनेस या स्किन पे फफोले जैसी समस्या से पीड़ित होता है, तब उस समय भी ये मेडिसिन अपना बहुत अच्छा treatment देती है, उनको काफ़ी फ़ायदा करती है। और इसके साथ ही अगर किसी मेडिसिन से किसी बच्चे को Allergy हो जाती है, यानी कि बच्चे को कोई मेडिसिन दी और अचानक उसको लगा कि इससे Allergy हो गई, तो उसको रोकने के लिए भी डॉक्टर इस मेडिसिन को प्रिस्क्राइब करते हैं। तो दोस्तों ये थी इस मेडिसिन के इतने सारे बेनिफिट्स जो है आपको मिल जाते हैं, यानी बेनिफिट्स की बात। अब थोड़ा सा जान लेते हैं कि मेडिसिन किस तरह से काम करती है और ये क्या-क्या बच्चों के लिए और फ़ायदे पहुंचाती है। तो दोस्तों इसके साथ ही अगर बच्चों में कभी-कभी क्या होता है कि रेस्पिरेटरी Allergy हो जाती है, जिसमें बच्चों को सांस लेने में समस्या आती है, तो बच्चे खरखराहट की आवाज़ करते हैं, उनका जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है वो ब्लॉक होने लगता है, कंजेशन होने लगता है उसमें, तो उस समय उसको क्लियर करने के लिए भी histafree suspension का काफ़ी यूज़ किया जाता है। तो ओवरऑल अगर हम बात कर लें तो बच्चों के लिए काफ़ी अच्छी और इफ़ेक्टिव मेडिसिन है।
तो इस तरह से इस मेडिसिन के यूजेस और बेनिफिट्स हो जाते हैं। दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं डोज़ की। तो डोज़ के केस में हमेशा मैं आपको रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि कभी भी डोज़ आप खुद से ना लें, स्पेशली जो इस तरह की मेडिसिन होती हैं रेड स्ट्रिप, यानी ये शेड्यूल एच कैटेगरी वाली मेडिसिन है, रेड स्ट्रिप मेडिसिन है, तो कभी भी डोज़ आपको खुद से नहीं लेनी होती है। डोज़ हमेशा आपके डॉक्टर जितनी मात्रा में दवाई देते हैं उतनी मात्रा में आपको इस मेज़रमेंट कैप के थ्रू माप के यानी मेज़र करके ही डोज़ को लेना होता है। मान लीजिए अगर आपके डॉक्टर कहते हैं ढाई एम एल दे दीजिए, तब यहाँ टू पॉइंट फाइव का एक निशान रहता है, तो इस कैप के मदद से ही आपको डोज़ को मापना है और तभी बच्चों को देनी है। तो यहाँ कैप पर ये अलग-अलग मार्क लगा रहता है, टू पॉइंट फाइव एम एल या फाइव एम एल या सेवन पॉइंट फाइव एम एल या टेन एम एल। तो जितनी डॉक्टर डोज बताते हैं उस तरह से आपको डोज देनी होती है। दोस्तों इसमें जो साल्ट होता है वो फेक्सोफेनाडिन हाइड्रोक्लोराइड पाया जाता है। histafree इसका ब्रांड नेम हो जाता है। दोस्तों ट्रेडमार्क कंपनी है और इसके साथ ही यहाँ आप देख सकते हैं फ़ोटो में यहाँ बच्चे वगैरह का फ़ोटो लगा हुआ है, तो बच्चों के लिए ये मेडिसिन है। टेन एम जी पर फाइव एम एल की इसकी क्वांटिटी हो जाती है, स्ट्रेंथ हो जाती है डोज की, और ये आपको इस तरह से सस्पेंशन की फॉर्म में मेडिसिन मिल जाती है। दोस्तों इसके साथ ही बात कर लेते हैं कुछ एक साइड इफ़ेक्ट की। अगर हम साइड इफ़ेक्ट की बात कर लें तो जनरली क्या होता है, कुछ बच्चों में ये मेडिसिन देने के बाद बच्चों को नींद वगैरह आने लगती है, या हो सकता है वो वॉमिटिंग कर दें, तो ये साइड इफ़ेक्ट के केस में हो सकता है। या इसके साथ ही बच्चों का जो पेट है वो ख़राब भी हो सकता है, उनको हल्के फुल्के दस्त लग सकते हैं। तो इस तरह के अगर कोई साइड इफ़ेक्ट आते हैं तो तुरंत इस मेडिसिन को रोक दें और अपने डॉक्टर को बताएं, और आगे का जिस तरह से डॉक्टर आपको ट्रीट करते हैं, सलाह देते हैं, उसी तरह से आगे की मेडिसिन आपको चलानी है। दोस्तों अगर हम बात कर लें इसके कुछ वार्निंग्स और सेफ्टी टिप्स की, तो आपको ध्यान रखना है कि कभी भी बताई हुई डोज से ज़्यादा आपको नहीं देनी है, यानी डॉक्टर जितनी डोज बताते हैं उतनी डोज देनी है, एक्सेस डोज आपको नहीं देनी है। इससे क्या होता है, बच्चों में नुकसान हो जाते हैं, बच्चों को साइड इफ़ेक्ट आ सकते हैं। और इसके साथ ही बच्चों की पहुंच से इस मेडिसिन को दूर रखना है, सनलाइट वगैरह से बचाना है, एक सही टेम्परेचर पर आपको स्टोर करना है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जिनका आपको विशेषकर ध्यान देना होता है जब आप इस तरह की मेडिसिन बच्चों को देते हैं। दोस्तों अगर हम बात कर लें इसके एमआरपी की, तो जानते हैं इसका एमआरपी कितना है, तो ये आपको एक सौ दस रुपये से लेकर एक सौ बीस रुपये तक मार्केट में मिल जाती है, यानी किसी भी मेडिकल स्टोर से आप इसको ईज़िली ले सकते हैं। दोस्तों रेड स्ट्रिप मेडिसिन है तो हमेशा डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पर ही आपको ख़रीदनी है, खुद से कभी भी ख़रीद कर किसी तरह का यूज़ ना करें। तो गाइस ये था इस histafree suspension के बारे में एक जानकारी वीडियो। दोस्तों ये वीडियो सिर्फ आपको जानकारी देने के पर्पज़ से बनाया गया है। हमारा मोटिव किसी तरह की सेल्फ मेडिकेशन और डॉक्टरी सलाह देना नहीं है। ये वीडियो सिर्फ आपकी सामान्य जानकारी के लिए बनाते हैं ताकि आपको दवाइयों के बारे में एक सामान्य जानकारी हो सके। तो गाइज़ आज की वीडियो में इतना ही है। मिलते हैं आपसे एक नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, नई जानकारी के साथ। तब तक देखते रहिए आपका अपना यूनिक मेडिसिन यूट्यूब चैनल। और दोस्तों अगर जानकारी आपको अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। इसके साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें ताकि आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें और आप इसी तरह की हेल्पफुल जानकारी पाते रहें। Thanks for watching this video. Good bye, जय हिंद।